हलो फ्रेंड्स में नाम है सैंडी और आप देख रहे हैं ग्यान विज्ञान दोस्तो जब भी आप बैंक जाएंगे अपने सेविंग्स अकाउंट में डेबिट कार्ड इशू करवाने के लिए तो कुछ बैंक तो आपको रूपे कार्ड ही देंगे लेकिन कई बैंक हैं जो आपको मास्टर कार्ड या वीजा का डेबिट कार्ड देंगे जबकि सही मायने में सबसे अच्छा कार्ड रूपे कार्ड ही होता है जिसकी खुबियों के बारे में 90% रोगों को नहीं पता होगा इसलिए दोस्तों आज के वीडियों में हम डीटेल में बात करेंगे उन कार्डों के बारे में जिनकी वज़े से आपको रूपे डेविट कार्ड ही लेना चाहिए तो दोस्तों वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सबस्क्राइब जरूर करिएगा क्योंकि मैं ऐसे ही इन्फोर्मेटिव वीडियो लाता रहता हूँ तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों रूपे, वीजा और मास्टर कार्ड एक्चुली में क्या है और इनका क्या काम है इस पर आपको यूट्यूब पर कई वीडियो मिल जाएंगे लेकिन आईए आज हम जानते हैं कि सेविज अकाउंट में हमें रूपे डेबिट कार्ड ही क्यों लेना चाहिए पहला कारण है कि रूपे कार्ड अपने कस्टमर्स को फ्री इन्शोरेंस की सुधा देता है रूपे इन्शोरेंस प्रोग्राम के तहट जो वीजा या मास्टर कार्ड के डेबिट कार्ड में नहीं मिलती है पहले रूपे कार्ड में इन्शोरेंस हर रूपे कार्ड पर मिलता था लेकिन अब सिर्फ रूपे PMJDY कार्ड और रूपे LATINUM कार्ड पर ही मिलता है रूपे इंशोरेंस प्रोग्राम के तहत इंशोरेंस क्लेम करने क्या क्या तरीका है और इसमें कितना रूपे का क्लेम मिलता है इस टॉपिक पर हम किसी और वीडियो में बात करेंगे अभी हम चलते हैं अपने दूसरे कारण पर दूसरा कारण है कि जब आप वीजा, मास्टर कार्ड या रूपे के डेबिट कार्ड से पेमेंट करते हैं तो आपको लगबख हर ट्रांजेक्शन में एक छोटा सा amount transaction charge के रूप में देना पड़ता है जो लगबख transaction amount के 1% के करीब होता है अब रूपे कार्ड में अगर आप यह चार्ज देते हैं तो वीजा और मास्Tर कार्ड के कंपैरिजन में काफी कम होता है अगर visa और mastercard का 1% है तो रूपे का 1% से कम ही होगा साथ ही charge इंडिया में ही रहेगा क्योंकि ये Indian mate card है जिसका headquarter इंडिया में है इसलिए ये जो पैसा हमने दिया है ये इंडिया में ही रहेगा लेकिन वहीं visa या mastercard जो भी transaction charge कमाती है वो उसको विदेश अपने headquarter भेज देती है च्योंकि उनका headquarter इंडिया में नहीं है और ये इंडिया की company भी नहीं है विदेशी company है तो जाहिर दी बात है हमारी economy के लिए भी खराग है अब दोस्तों ये जो एक percent का charge मैंने आपको बताया ये कहने के लिए तो बहुत काम amount होता है और इससे यदा फर्क नहीं पड़ेगा लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि visa, mastercard या rupee card के debit starts बहुत ज्यादा issue हो चुके है तो सही मैंने में देखा जाए तो इस वक्त भारत में जितने भी लोग account holder है savings account जिनका खुला हुआ है तो उनके पास debit card होंगे तो इनी तीन variants में ते किसी एक के होंगे तो ऐसे में अगर सब लोग transaction करेंगे तो charge के देखा जाए तो करोडों में बन जाता है तो जानि करोडों रोपिया ये कंपनिया पैसे बाहर भेज देती है जाकि रूपे कार्ड के केस में पैसा यही रह जाता है तीसरा कारण है कि रूपे कार्ड से आपकी privacy details और आपका data इंडिया में ही store रहेगा रूपे कार्ड क्योंकि इंडियन मेड है इसके servers इंडिया में ही है इसलिए transaction और customers की detail इंडिया में ही रहती है लेकिन visa और mastercard के case में ऐसा नहीं हुए क्योंकि उनके servers इंडिया में ना होकर इंडिया के बाहर है जिसकी वज़े से transaction और customers की detail इंडिया के बाहर उनके servers में store होती है जिससे privacy threat रहता है अभी recently Mastercard के उपर RBI ने ban भी लगा दिया है नए card issue करने से क्योंकि उनके servers इंडिया के बाहर हैं जिनें इंडिया में करने के लिए कहा गया था पर Mastercard ने किया नहीं चौथा कारण है कि रूपे को एक Indian company NPCI यानि National Payments Corporation of India मैनेज करती है रूपे के आने से पहले भारत में वीजा और Mastercard का राज था जो विदेशी कंपनी है इसलिए RBI और Indian Banks Association ने मिलकर NPCI की स्थापना की थी क्योंकि ये purely Indian है इसलिए सरकारी स्कीम जैसे ही जंदन योजना, मुदरा योजना या किसान क्रेट कार्ड में भी जो बैंक से डेविट कार्ड मिलता है वो रूपे का ही मिलता है वीजा या Mastercard का नहीं मिलता है इसलिए आप इस पर आराम से भरोसा भी कर सकते हैं तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही आज के वीडियों में आपने जाना उन काराणों के बारे में जिनके चलते आपको अपने सेविंग्स अकाउंट में रूपे डेवेट कार्ड ही लेना चाहिए उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का मेरा ये वीडियो अच्छे समझ म में आ गया होगा अगर आपका इसी संबंदित कोई भी सवाल है तो मुझसे कमेंट करके पूछे मैं जवाब ज़रू दूँगा और सब्सक्राइब करें में चनल ग्यान विज्ञान को साथ ही नोटिफिकेशन बेल आइकन को ज़रू जबाईएगा और और पर क्लिक क्योंकि मैं ऐसे ही इंफर्मेटिव वीडियोज लाता रहता हूँ थैंक्स फर वचिंग